रूस युक्रेन जंग में युक्रेन को अमेरिका और पश्चमी देशों का जबर्दस सपोर्ट मिल रहा है। युक्रेन जंग में अमेरिका और नेटो देश रूस कुछ उतरफा घेरने में लगे हैं और उससे रूसी खेमे में हल चल है। रूस भले ही इस बात को खुले तोर पर स्विकार ना करे लेकिन राश्वपती पुतिन के एक्शन्स कुछ ऐसी ही तैयारियों की ओर इशारा करते हैं। सबसे पहले पुतिन का उत्तर कोरिया से नजदी की बढ़ाना और सभी संधियों को दरकिनार कर उसे हतियार देने का एलान करना एक तरह से अमेरिका को उकसाने या यू कहें कि आने वाले समय में एक बड़ी जंग से पहले खुद को मजबूत करने की प्लानिंग की और दर्श और इसराइली सैनेबलों की सहायता कर रहा है अब इसी कड़ी में रूस भी इसराइल के सताय फिलिस्तिनी लोगों की मदद कर रहा है जी हाँ पुतिन के वफादार और चेचन्या के नेता रमजान कादिरोव ने फिलिस्तिनियों को लेकर एक बड़ा एलान किया है रमजान आराम दायक घर मिलने पर फिलिस्तीनी भाईयों और बहनों को बढ़ाई मैं कामना करता हूँ कि वे फिर कभी युद्ध ना देखें भरपूर जीवन जीएं और समरिध्धों रूस की ये मदद एक तरह से अमेरिका को युक्रेन की मदद के जवाब में देखा जा रहा है इसरायल के खिलाफ जाकर गाजा के शर्णार्थियों को घर देना नौकरी देना और उनकी जिन्दगी को बहतर करना ये साफ इशारा करता है कि पुतिन अब अपना एक देशों का समूह तयार करने में लगे हैं जो जंग में उनके साथ खड़ा रहे पुतिन की इस मदद से उन्हें अब अमेरिका और इसरायल के खिलाफ हमले को अंजाम देने वाले प्रतिरोधी गुटो का भी साथ मिलेगा क्योंकि पूरी दुनिया जानती है कि इरान, नौर्थ कोरिया, चीन और वियतनाम अमेरिका के नंबर वन दुश्मनों में गिने जाते हैं आपको बता दे कि चेचन गडराज्य की राजधानी ग्रोजनी इलाकों फिलिस्तीनी लोगों को बसाया गया है वह एक मुस्लिम बहुले इलाका है इससे आशंका है कि रूस को कई इसलामिक गुटों का भी साथ मिल सकता है यही वज़ा है कि युक्रेन जंग में अलग थलग पड़े पुतिन अमेरिका के दुश्मनों की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ा रहे हैं और हर तरह से सयोग भी कर रहे हैं राश्रपती पुतिन हमेशा से ही युक्रेन की मदद के लिए अमेरिका और नेटो देशों के खिलाफ रहे हैं लेकिन अब जिस तरह अमेरिका और पश्चिमी देश खुल कर युक्रेन की समर्थन में है बाइडन इस्राइल के समर्थन में है उसे देखते हुए पुतिन भी आने वाली एक बड़ी जंग को भाप लिया है और उसी रणनीती पर काम करते हुए नजर भी आ रहे है हलाकि पुतिन की इस मदद से बाइडन और नितन न्याहू दोनों को ही मिर्चु लगेगी लेकिन आने वाले समय में ये जंग किस मोड पर रुकेगी या हर मोड पर एक भ्यानक विनाश करती जाएगी ये वक्त ही बताएगा